नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो में हम इंपॉर्टेंट रूल्स के बारे में बात करेंगे। जो भी इन्वेस्टर्स, ट्रेडर्स अपना डेली ट्रेडिंग में गलतियाँ करते हैं, ये वीडियो से आपको कुछ रूल्स बताने जा रहा हूँ। और अगर ये रूल्स को आप डेली ट्रेडिंग में फॉलो करते हैं तो आपका नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी बहुत बहुत कम हो, होते जाएगी। दोस्तों, ये जो रूल्स है मेरा एक्सपीरियंस से लिखा हूँ और मैं बुक्स ज़्यादा पढ़ता हूँ और वहाँ से भी ये जो फॉरेन ऑथर्स के बुक्स में लिखे हुए हैं वो भी रूल्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये वीडियो थोड़ा लंबा रहने वाला है, आपको थोड़ा पेशेंस से सभी रूल्स को नोट करके उसको फॉलो करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, बहुत सारे लोग पेड प्रोग्राम्स के लिए जाते हैं और वहाँ पे कुछ ना कुछ नया सीख के बाहर आते हैं और वो जो स्ट्रैटेजी उन लोग वहाँ पे सीखे हैं अगले दिन से वो अपनी ट्रेडिंग में अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। ये तो हम सभी लोग जानते हैं। लेकिन दोस्तों, वो जो स्ट्रैटेजी वहाँ पे सीख के आए हैं या फिर कुछ लॉजिक वहाँ पे सीख के आए हैं वो काम अगले दिन से ही नहीं करेगा, क्योंकि मार्केट जो है दोस्तों वो हर दिन एक ही जैसा नहीं रहेगा और मार्केट जो है वो जो आप सीख के आए हैं वो लॉजिक को फॉलो नहीं करेगा। ये बात को आप ध्यान रखना पड़ेगा। जो आप लॉजिक या स्ट्रैटेजीज कुछ भी वहाँ पे सीखे आए हैं उसको हर दिन आपके ट्रेडिंग में अप्लाई करते रहिए। उससे आपको वो स्ट्रैटेजी कहाँ कहाँ पे काम आता है, कहाँ पे नहीं काम आता है, ये समझ में आएगा। तो फर्स्ट रूल क्या है दोस्तों, stock market can't be learned overnight. आप अगर एक लाख भी आज के दिन में किसी को देके वहाँ से मार्केट का स्ट्रैटेजीज, लॉजिक्स ये सब सीख के आते हैं, फिर भी आप प्रॉफिट नहीं कमा सकते डायरेक्टली, क्योंकि stock market can't be learned overnight, ये पहला रूल है। अब अब दूसरा रूल के बारे में जानते हैं दोस्तों। मुझे हमारे टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइबर्स ने काफ़ी बार पूछे थे मैं हर दिन स्टॉक्स के बारे में क्यों पोस्ट नहीं करता हूँ। इसका रीज़न एक ही है दोस्तों, मैं हर दिन ट्रेड नहीं करता हूँ दोस्तों। अगर अपॉर्चुनिटी मुझे हर दिन दिखता है तब मैं हर दिन ट्रेड करता हूँ, अगर मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं दिखता है तो मैं साइडवेज रहता हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा कि हर दिन ट्रेड नहीं करना, सिर्फ ये मेरा ओपिनियन है दोस्तों, मेरा रूल है, तो मैं इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करता हूँ। आप लोग ट्रेड कर सकते हैं मगर वहाँ पे प्रॉफिट हर दिन नहीं मिलेगा, ये बात को आप समझना पड़ेगा।
कुछ बिगिनर्स या फिर कुछ ट्रेडर्स रहते दोस्तों, जो भी मंडे के दिन प्रॉफिट कमाए थे वो ट्यूसडे के दिन गवा देते। क्यों दोस्तों ऐसा होता है? क्योंकि हर दिन प्रॉफिट हो नहीं सकता। जो भी मंडे के दिन प्रॉफिट कमाए है वो ट्यूसडे का लॉस से मिला के जो भी प्रॉफिट पिछले का दिन था वो भी गवा देते हैं। यही रीज़न है दोस्तों, अगर आपको अपॉर्चुनिटी दिखे तो ही आप ट्रेड लीजिए, वरना मत लीजिए। ये मेरा विनती है। आपको अगर एक्सपीरियंस है मार्केट में तो आप बिल्कुल डेली ट्रेड कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप मत करिए, मैं भी करता हूँ डेली, बट अगर मुझे अपॉर्चुनिटी दिखे तो ही करता हूँ, वरना मैं साइडवेज रहता हूँ। तो दूसरा रूल क्या है दोस्तों? Don't trade daily, trade only if opportunity found. अब हम तीसरा रूल के बारे में बात करते हैं दोस्तों। कई ट्रेडर्स निफ्टी का तो आप ट्रेड करते रहते हैं डेरिवेटिव्स में, पाँच मिनट के कैंडल में बहुत लोग करते हैं, दस मिनट कैंडल में बहुत लोग करते हैं, पंद्रह मिनट कैंडल में भी बहुत लोग करते हैं, और कुछ लोग तो वन मिनट कैंडल में भी करते हैं। जो वन मिनट कैंडल है वो बहुत डेंजरस रहता है दोस्तों। अगर आप मजे हुए खिलाड़ी है तो आप कर सकते हैं, मगर जो भी बिगिनर है वो फाइव, टेन या फिफ्टीन, ये तीन टाइम फ्रेम सूटेबल होता है आपके लिए। आप अगर ये ग्राफ को देखें तो ये पाँच मिनट का कैंडल है दोस्तों। ये कैंडल के बाद कई ट्रेडर्स हम सेकंड कैंडल से ट्रेड लेते सोच के बैठते हैं और उन लोगों को ये लेवल टूटते हुए दिखता है और वो लोग पुट ऑप्शन को बाई करते हैं, क्योंकि मार्केट नीचे जाता हुए उन लोगों को दिखेगा और ये कैंडल रेड कलर में दिखेगा और वो लोग ट्रेड लेते हैं। मगर ट्रेड लेने के बाद यहाँ तक मार्केट जाके मार्केट वापस रिट्रेस करता है और उनका स्टॉप लॉस ले लेता है। ये अक्सर होते रहता है दोस्तों। ये क्यों होता है? Green candle won't be bullish और red candle won't be bearish all the time. आपको बात समझ में आ गया, आ गया होगा दोस्तों। Green candle won't be bullish, red candle won't be bearish all the time. और अब फोर्थ रूल के बारे में बात करते हैं दोस्तों। दोस्तों बहुत लोग 9400 के ऊपर निफ्टी का बाइंग है, बाइंग है बोल के बहुत बार मैं सुना हूँ और मुझे काफ़ी लोग भी मैसेज करे थे 9400 के ऊपर बाइंग पोजीशन ले सकते हैं या नहीं। दोस्तों मैं कभी भी बोलता हूँ मार्केट जो है वो लेवल्स के ऊपर काम करता है। ये बहुत लोग नहीं मानते दोस्तों, मगर मार्केट लेवल्स के ऊपर 100% काम करता है। कुछ लोग बोलते हैं कि न्यूज़ के वजह से मार्केट गया है, ये सब नहीं दोस्तों, ये अक्सर नहीं होता। ये कभी-कभी टेन टाइम्स में एक बार हो सकता है। मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बार-बार बोलते आया हूँ, रेसिस्टेंस जो है वो 9390 है। ये काफ़ी टाइम से मैं आपको बोलते आया हूँ टेलीग्राम चैनल पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट वो लेवल को कितना रेस्पेक्ट दिया है और वहाँ से मार्केट रिट्रेसमेंट कैसा हो रहा है।
और अब फोर्थ रूल यही है दोस्तों, मार्केट और स्टॉक्स भी रन्स ऑन लेवल। और फिफ्थ रूल ये है दोस्तों, STOCK MARKET का बिहेवियर जो है वो अलग-अलग टाइम फ्रेम्स पे हमको अलग-अलग दिखता है। मैंने Nifty analysis video, weekly analysis का वीडियो मैंने परसों पोस्ट करा था, आप देखे होंगे। अगर नहीं देखे तो आप एक बार जाके देखिए। उसमें मुझे हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिखा दोस्तों, ये शोल्डर दिखा, ये हेड दिखा, ये शोल्डर दिखा। यहाँ पे तीन टाइप्स के शोल्डर्स को मैं डिफ्रेंशिएट करके आपको समझाया हूँ, वो वीडियो को एक बार देखिए। ये जो हेड एंड शोल्डर पैटर्न है दोस्तों, ये बहुत लोग, कम लोग देखे होंगे मेरे हिसाब से। मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि इतना इजी नहीं है दोस्तों हेड एंड शोल्डर पैटर्न को देखना, बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं। अगर यही बात को आप निफ्टी का डेली चार्ट देखें तो उसमें आपको दिखेगा नहीं, आप खुद देख सकते हैं। मैं आपको जूम इन करके दिखाता हूँ, यहाँ पे दिखता रहता है दोस्तों, मगर जो clarity one hour time frame में है उतना क्लियरली डेली टाइम फ्रेम में हमको दिख रहा नहीं। आप यहाँ पे देख सकते हैं clear head and shoulder pattern हमको वन आवर के टाइम फ्रेम में क्लियरली दिख रहा था। तो फिफ्थ रूल यही है दोस्तों, stock market behaviour will be different on different time frames. और सिक्स्थ रूल ये है दोस्तों, levels break only when full green और रेड कैंडल फॉर्म्स बिलो और अबव ब्रेकआउट लेवल्स। आप अगर कोई भी स्टॉक या इंडेक्स के ट्रेड लेना चाहते हैं तो ब्रेकआउट लेवल आपको दिखता है तो वहाँ पे एक फुल कैंडल का वेट कीजिए और वो जो ब्रेकआउट है वो वॉल्यूम सपोर्टेड होनी चाहिए, ये मस्ट एंड शुड है दोस्तों। अब हम सेवेंथ रूल के बारे में बात करते हैं दोस्तों। कुछ दिन पहले H D F C Q four का रिजल्ट आया है, वो आप लोगों को पता है। तब मैंने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट करा हूँ और रिजल्ट्स भी थोड़ा अच्छे थे, मगर मैं H D F C bank के बारे में टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट करा हूँ कि स्टॉक को बाई मत कीजिए। क्यों दोस्तों? क्योंकि तब मार्केट फॉल हो रहा था, नीचे जा रहा था। ये अगर स्टॉक देखे तो निफ्टी से इसका कोरिलेशन बहुत करीब रहता दोस्तों। निफ्टी का H D F C bank का कोरिलेशन बहुत करीब है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये दो एक ही जैसा मूव करते हैं, जैसा निफ्टी मूव करता है वैसा H D F C bank भी मूव करता है। तब H D F C bank 950 था और आप आज देख सकते हैं 900 लेवल के आसपास है। तो यही कारण है दोस्तों ये रूल बनाने के लिए, correlate with Nifty if any position took in stock, correlate with Nifty if any position took in stock.
ये सात, सेवेंथ रूल है दोस्तों। और अब एट्थ रूल के बारे में जानेंगे। जो भी ट्रेडर्स प्राइस एक्शन को इम्पोर्टेंस देते हैं, वो लोग डेली बेसिस या फिर वीकली जो प्राइस एक्शन है स्टॉक का या इंडेक्स का, उसको इम्पोर्टेंस दे सकते हैं। ये रिलायबल हो सकता है। इसमें और एक इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं या फिर स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, आप कभी भी जो भी चार्ट है वो हायर टाइम फ्रेम में कंपेयर करके देखिए। अगर आप पाँच मिनट का कैंडल देख रहे हैं तो उसको पंद्रह मिनट कैंडल से कंपेयर कीजिए। अगर पंद्रह मिनट आप देख रहे हैं तो तीस मिनट का, अगर तीस का आप देख रहे हैं तो वन डे का, अगर वन डे का आप देख रहे हैं तो वन वीक का कंपेयर करिए। और ये जो ब्रेकआउट्स आते हैं जो प्राइस एक्शन से, अगर वो वॉल्यूम सपोर्टेड नहीं है तो वो 100% रिवर्स हो जाएगा दोस्तों, आपका स्टॉप लॉस ले लेगा। तो जो भी मूव्स वॉल्यूम से सपोर्ट होके जा रहे हैं आप उसमें ही एंट्री लीजिए, वरना आप एंट्री मत लीजिए। बहुत सारे ट्रेडर्स सिर्फ एक दो सेटअप के ऊपर उनका ट्रेडिंग पूरा चलाते हैं दोस्तों, ये बहुत गलत बात है। जो भी अगर ट्रेडर्स प्राइस एक्शन पे डिपेंड होते हैं, एटलीस्ट एक दो और ट्रेडिंग सेटअप्स के ऊपर डिपेंड होना चाहिए, तभी हमको कुछ क्लैरिटी दिखेगा, वरना आप पैसे लूज करेंगे। तो जो भी ट्रेड लेते हैं प्राइस एक्शन से, वो लोग एटलीस्ट तीन या पाँच और सेटअप से उससे कंपेयर कीजिए, तभी आपको नुकसान नहीं होगा। मैं तो एटलीस्ट पाँच सेटअप्स के ऊपर वो स्टॉक ही रहने दीजिए या फिर इंडेक्स रहने दीजिए, मैं वहाँ पे कंपेयर करता हूँ, उसके बाद ही ट्रेड लेता हूँ। अब हम नाइन्थ रूल के बारे में जानेंगे। दोस्तों, अगर आप टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, ये बात को आप ध्यान में रखिए, अगर आप कुछ ट्रेड टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर ले रहे हैं तो अगर मार्केट के अंदर कुछ न्यूज़ आया है तो 100% वहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस काम नहीं करेगा। आप तुरंत जल्द से जल्द आपका ट्रेड एग्जिट कीजिए और जितना भी प्रॉफिट या लॉस आपको हुआ है उससे आप निकल जाइए, ये बेहतर रहेगा। अब हम टेंथ रूल के बारे में जानेंगे। अगर एक लेवल को कोई भी स्टॉक या इंडेक्स मल्टीपल टाइम्स टेस्ट कर रहा है तो वहाँ पे वो वो लेवल टूटने की चांसेस मैक्सिमम बढ़ते रहते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये पहली बार हुआ, उसके बाद मार्केट वापस नीचे गया और रीटेस्ट हुआ, यहाँ पे वापस नीचे गया और रीटेस्ट, वापस नीचे, और ये लेवल पे मार्केट तोड़ दिया। तो टेंथ रूल यही है दोस्तों।
अगर वो ब्रेकआउट वॉल्यूम सपोर्ट नहीं है तो वो वापस वही चैनल के अंदर आएगा दोस्तों। मैं हर बार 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 आपको बोलते रहता हूँ, वॉल्यूम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। स्टॉक में रहने दीजिए या फिर इंडेक्स में भी रहने दीजिए, ब्रेकआउट्स के लेवल के ऊपर या फिर ऊपर जाने के लिए, नीचे जाने के लिए, हर एक पॉइंट में वॉल्यूम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो टेंथ रूल ये है, if any level test multiple times it will break, if it breaks with volume. अब हम कुछ ऑप्शन चेन के रूल्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, अगर मार्केट को नीचे जाना है तो मार्केट जो है, जो पुट ऑप्शन है, यहाँ पे बाइंग आपको दिख रहा है तो आप एग्रेसिवली मार्केट नीचे जाता है बोल के बोल नहीं सकते। ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स है यहाँ से लेके बाइंग जो है दोस्तों यहाँ पे होनी चाहिए, तभी आप बोल सकते हैं मार्केट नीचे जा सकता है। तो दोस्तों इलेवेंथ रूल जो है, option writing will always be done at at the money contracts. अगर कॉल ऑप्शन के एट द मनी कॉन्ट्रैक्ट्स में राइटिंग होते हुए आपको दिख रहा है और पुट ऑप्शंस में बाइंग फार ओटीएम में दिख रहा है तो वहां पे मार्केट जो है नीचे जा सकता है। तो इलेवेंथ रूल यही है, option writing will always be done at at the money contracts और near at the money contracts, मतलब ये प्लेस में। और जो बाइंग जो रहता है वो फार ओटीएम में, मतलब ये लेवल पे। अगर मार्केट को ऊपर जाना भी है तो सेम ऑपोजिट आप देख सकते हैं इसको। दोस्तों कंफ्यूज मत होइए, ये वीडियो को एक बार वापस प्ले करके देखिए ऑप्शन चेन का। अगर मार्केट को नीचे जाना है तो यहाँ पे आपको कॉल राइटिंग होते हुए दिखता है और ये पुट ऑप्शंस में कॉल बाइंग जो है वो फार ओटीएम में दिखता है। अगर यहाँ पे बाइंग होते हुए आपको दिख रहा है मगर यहाँ पे पुट राइटिंग जो होते हुए दिख रहा है तो मार्केट वहाँ पे नीचे नहीं जाएगा, ये लेवल पे कंसोलिडेट करेगा। वीडियो को एक बार वापस प्ले करके देखिए दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा। और ट्वेल्थ रूल ये है दोस्तों, never buy options on expiry day, sell options far OTM में। इसका मतलब है दोस्तों, जो थर्सडे के दिन है वहां पे आप कभी भी ऑप्शंस को बाई मत कीजिए। कुछ लोग बोलते हैं दोस्तों, मगर आप वो बात को नहीं मानना चाहिए क्योंकि वो ज़ीरो होते हैं ऑप्शंस थर्सडे के दिन, एक्सपायरी के दिन। तो ट्वेल्थ रूल यही है, never buy options on expiry day, sell the options far OTM. मतलब जो भी फार ओटीएम में रहते हैं, अगर आप यहाँ पे फार ओटीएम लिए तो 8500, 8600 ये होते हैं, और अगर इसमें आप लिए तो 9600, 9500 ये होते हैं। अगर थर्सडे के दिन आपको ट्रेड करना है तो ऑप्शंस में कभी भी बाई मत कीजिए, आप ऑप्शंस को सेल कीजिए, वो भी फार ओटीएम में। और थर्टींथ रूल ये है दोस्तों, मैक्सिमम मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बोलते आया हूँ, मैक्सिमम वेनेसडे के दिन जो रहता है वो प्रीमियम ईटिंग डे रहता है।
अगर वो दिन प्रीमियम मीटिंग डे नहीं है तो आप ये सोचते ये सोच सकते हैं कि कोई बड़ा प्लेयर वहाँ पे पोजीशन वो वीक के अंदर नहीं लिया होगा, इसके लिए वेनसडे के दिन वो वीक में प्रीमियम मीटिंग डे नहीं था। और फोर्टीन रूल ये है दोस्तों, अगर आप कोई ऑप्शन बाई या सेल करते हैं या फिर कुछ ऑप्शन का बाई और सॉरी स्टॉक का ऑप्शन कुछ बाई या सेल करते हैं, उसका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, तो आप एक बार मेरा वीडियोस में इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी बोल के एक वीडियो है, उसको एक बार जाके देखिए। तो फोर्टीन रूल उसके बारे में ही है। Stop loss should be minimum more than the volatility of stock और इंडेक्स। मतलब अगर आप ये ऑप्शन 9200 का बाई करते हैं तो इसका आईवी जो है वो 44 है, तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस जो है इसके हिसाब से लगाना पड़ेगा। एक बार आप मेरा इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी का वीडियो देके आपको समझ में आ जाएगा। तो फोर्टीन रूल ये है, stop loss should be minimum more than the volatility of the stock और इंडेक्स। और फिफ्टींथ रूल ये है दोस्तों, अगर आप ऑप्शन चेन एनालिसिस कर रहे हैं तो आपको करंट वीक का एक्सपायरी देखना पड़ेगा, अगले वीक का भी एक्सपायरी देखना पड़ेगा और जो मंथ एंडिंग है उसका एक्सपायरी भी देखना पड़ेगा। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि अगर आपको कुछ कोई भी स्ट्राइक प्राइस में ज़्यादा जो डेटा दिख रहा है तो वहाँ पे बड़े प्लेयर जो है दोस्तों वो स्ट्राइक प्राइस पे एक्टिव है बोल के हम बोल सकते हैं। ये वीकली एक्सपायरी में नहीं दिखता होगा, लेकिन मंथली एक्सपायरी में आपको दिखता होगा, इसीलिए आपको जो तीनों एक्सपायरी है देखना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है दोस्तों, सिक्सटीन्थ वन। अगर आप ऑप्शन चेन का एनालिसिस कर रहे हैं, कुछ ट्रेड लेना चाहते हैं तो आप वहाँ पे ऑप्शन ग्रीक का एनालिसिस 100% करना पड़ेगा, वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। वो जो स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम है कितना बढ़ सकता है, कितना घट सकता है। अगर आप ऑप्शन ग्रीक का एनालिसिस करते हैं तो आपको साफ-साफ क्लियरली समझ में आएगा अगर इंडेक्स या स्टॉक कितना मूव करे तो जो प्रीमियम ऑप्शन का है वो कितना मूव कर सकता है। इसीलिए ये रूल ज़रूरी है और इसको फॉलो 100% कीजिए। और अब सेवनटीन रूल के बारे में जानेंगे दोस्तों। दोस्तों आजकल की वॉलेटिलिटी में और स्टॉक मार्केट के बारे में बहुत लोग सीख रहे हैं, तो जो भी पैटर्न्स है वो कन्वेंशनल हमको दिख रहे हैं वो इतना रिलायबल नहीं होते दोस्तों, क्योंकि ये जो पैटर्न है दोस्तों ये हमको क्लियरली समझ में आ रहा है कि पैटर्न ब्रेकआउट हुआ और मार्केट वहाँ से नीचे जा सकता है। इसीलिए दोस्तों जो भी पैटर्न्स हमको कन्वेंशनल लग रहे हैं, सबको कन्वेंशनल लग रहे हैं, हमको नहीं, वो उतना ज़्यादा रिलायबल नहीं होते। जो भी अनकन्वेंशनल पैटर्न्स है, मतलब अभी मैं आपको वन आवर के टाइम फ्रेम में दिखाया हूँ head and shoulder pattern Nifty का, तो ये रिलायबल हो सकता है दोस्तों, क्योंकि ये ज़्यादा लोग देख नहीं पाते, कुछ लोग ही इसको देख सकते हैं। तो सेवनटीन रूल यही है दोस्तों, conventional patterns will be reliable.
Sorry, conventional patterns will be not reliable, unconventional patterns will be almost reliable. दोस्तों अब हम एटीन रूल के बारे में जानेंगे। दोस्तों आपको अगर फ्यूचर्स में पोजीशंस बाइंग या सेलिंग करते हुए आपको दिख रहे हैं तो ये रूल आप ध्यान रखिए। फ्यूचर्स को हेज करने के लिए जो बड़े प्लेयर्स हैं फ्यूचर्स को हेज करने के लिए ऑप्शंस को यूज करते हैं। इसका मतलब है अगर दोस्तों फ्यूचर्स, फ्यूचर्स में वो लोग इंडेक्स में अगर बाई किए हैं, मार्केट अगर नीचे जाता है, उस, उन लोगों को ऐसा लगता है तो वो लोग पुट ऑप्शन को बाई करते हैं। आपको समझ में आ रहा होगा, कंफ्यूज मत होइए। अगर बड़े प्लेयर फ्यूचर में बाइंग किया है तो उसका, उनके पोजीशन को हेज करने के लिए ऑप्शन में पुट ऑप्शन को बाई करेगा। अगर कैश, कैश में उनका बाइंग है तो उनका जो हेजिंग है वो ऑप्शन में रहेगा, नहीं रहेगा, वो फ्यूचर में रहेगा। आपको मैं वापस एक बार रिपीट कर रहा हूं, अगर फ्यूचर में उनका बाइंग है तो उनका पोजीशन हेजिंग जो है वो ऑप्शन में किया जाता है। अगर उनका बाइंग जो है वो कैश में है तो उनका हेजिंग जो है वो फ्यूचर में किया जाता है। दोस्तों अगर कुछ कंफ्यूजन है तो वापस एक बार देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों यही ये था एटीन्थ रूल। अगर आपको फ्यूचर्स में बाइंग दिख रहा है, सॉरी अगर आपको पुट ऑप्शंस बाइंग दिख रहे हैं तो आप एक बार फ्यूचर्स में भी उनका, उसका क्रॉस चेक कीजिए। अगर वहाँ पे बाइंग हो रहा है तो ये पुट ऑप्शन जो है दोस्तों वो हेजिंग के लिए है, ऐसा मान के आप चल सकते हैं। और नाइनटीन्थ रूल ये है दोस्तों, कभी भी स्टॉक्स को रिजल्ट के दिन परचेस मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि वो ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में चले गए होंगे। पिछले 15 या 20 दिन या फिर एक महीने से उसमें बाइंग चालू रहेगी, आप एक बार बैक टेस्ट करें तो। अब हम ट्वेंटी रूल के बारे में जानेंगे। दोस्तों अगर आपका कैपिटल 1 लाख है तो अगर आप कुछ ट्रे-, स्विंग ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेडिंग लेना चाहते हैं तो वो स्टॉक में आपका 25% से ज़्यादा होना नहीं चाहिए। अगर मेरे पास ही 1 लाख है तो मैं उसमें स्विंग ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेड लेना चाहता हूँ तो उसमें से मैं 25,000 से ज़्यादा नहीं लगाऊंगा, क्योंकि अगर मेरा लॉस भी होता है, मेरा एनालिसिस गलत भी होता है तो मेरा लॉस 25% ही रहेगा। कुछ लोग, ज़्यादातर लोग, कुछ भी, कुछ लोग भी नहीं, ज़्यादातर लोग जो अगर उनका कैपिटल 1 लाख है तो जाके डायरेक्ट टोटल कैपिटल उसमें लगा देते हैं, अगर लॉस आया तो वो पूरा ज़ीरो हो जाएगा। तो ये गलती आप मत कीजिए। तो ट्वेंटी, ट्वेंटी रूल जो है दोस्तों यही है, never invest more than 25% of my capital.
और ट्वेंटी फ़र्स्ट रूल ये है दोस्तों, हम लोग रिटेल इन्वेस्टर्स न्यूज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रेड करते रहते हैं। अगर गुड न्यूज़ आए तो जाके वो ट्रेड लेते हैं और बैड न्यूज़ आए तो जाके शॉर्ट पोजीशन लेते हैं। ये गलत, ये गलती मत कीजिए दोस्तों। तो यही है ट्वेंटी फ़र्स्ट रूल। हमको पता होना चाहिए क्या स्पेकुलेटिव न्यूज़ है और क्या एक्चुअल न्यूज़ है। दोस्तों, मैं आपको फ्राइडे के दिन कुछ पोजीशंस होल्ड मत कीजिए, बार बार बोलते रहता हूँ टेलीग्राम चैनल पे। आप इंडेक्स का कुछ बाइंग या फिर सेलिंग कर रहे हैं तो वो पोजीशन को फ्राइडे के दिन क्लोज कीजिए, क्योंकि सैटरडे और संडे दो दिन का हॉलीडेज रहते हैं तो वहाँ पे कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए मैं कभी भी इंडेक्स का बाइंग या फिर सेलिंग पोजीशन होल्ड नहीं करता हूँ। वहाँ पे आप स्टॉक का ले सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, मगर फिर भी मैं ज़्यादा तरफ होल्ड नहीं करता हूँ, यही प्रेफर करता हूँ। तो ट्वेंटी सेकेंड रूल यही है दोस्तों, close the positions before Friday और ऑन फ्राइडे। और ट्वेंटी थर्ड रूल ये है दोस्तों, हमको जो भी स्पेकुलेटिव न्यूज़ मार्केट में आते रहते हैं वो जो है दोस्तों वो होते नहीं है, और जो भी एक्चुअल न्यूज़ आने वाला है दोस्तों वो हमको दिखते नहीं है। तो यही है दोस्तों, जो दिखता है वो होता नहीं, जो होता है वो दिखता नहीं। ये हमको टेक्निकल एनालिसिस में क्लियरली देखने के लिए मिलेगा दोस्तों। अगर आपको मार्केट में अच्छा ग्रिप है तो आप इजीली टेक्निकल एनालिसिस के द्वारा मार्केट में स्पेकुलेटिव न्यूज़ या फिर एक्चुअल न्यूज़ पहले ही पता लगा सकते हैं। ट्वेंटी फोर्थ रूल ये है दोस्तों, बहुत सारे इन्वेस्टर्स ट्रेडर्स में जिसको मैं जानता हूँ, जो भी स्टूडेंट्स रहते हैं वो लोग ये जो क्वांटिटी है दोस्तों यहाँ पे buying quantity and selling quantity इसको देख के ट्रेड करते हैं दोस्तों। ये बहुत बहुत गलत बात है दोस्तों, क्योंकि ये जो रहते हैं ये फेक भी हो सकता है, क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर ये देखता है बोल के स्मार्ट मनी को पता है, तो वो लोग ये जो क्वांटिटी है दोस्तों इसको बढ़ा देते हैं, मगर वहाँ पे कुछ ट्रेड नहीं लिया जाता है और इससे आप धोखा खा सकते हैं। ये बात को आप ध्यान रखिए। तो ट्वेंटी फोर्थ रूल यही है दोस्तों, bid and ask quantity can be fake. और ट्वेंटी फिफ्थ रूल ये है दोस्तों, जितना भी प्रोफेशनल रहने दीजिए, मार्केट में एक्सपीरियंस पर्सन भी रहने दीजिए, कोई भी एग्जैक्ट टॉप और एग्जैक्ट बॉटम पता नहीं कर सकते। मेरे टेलीग्राम चैनल पे मैं निफ्टी का लेवल्स दे दे रहता हूँ। Most of the times ten ten out of eight times मैं सही होता हूँ, एक दो बार वो गलत भी हो सकता है, इसीलिए हंड्रेड परसेंट कोई भी एग्जैक्ट लेवल्स पता नहीं लगा सकते। और ट्वेंटी सिक्स रूल ये है दोस्तों, आप कभी भी STOCK MARKET में जितना भी आप कैपिटल लेकर आ रहे हैं वो लूज करने के लिए आप अफोर्ड कर सके तो ही वो इन्वेस्टमेंट मार्केट में लाइए, और कभी भी आप किसी से बोरो मत कीजिए, पैसे उधार मत लीजिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए। और ट्वेंटी सेवेंथ रूल ये है दोस्तों, आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशो जो है वो टू इस टू वन से फोर इस टू वन होना चाहिए।
ये मेरा ओपिनियन है दोस्तों। कभी-कभी मुझे वन is to ten भी मिलता है, वो अलग बात है, बट वो हर दिन नहीं हो सकता। लेकिन अगर आप दस पर दस प्रतिशत का आपका कैपिटल देने के लिए तैयार हो तो वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट से लेके फोर्टी परसेंट तक का प्रॉफिट बुक करना चाहिए। और ट्वेंटी एट्थ रूल ये है दोस्तों, STOCK MARKET में डाटा is king. बहुत सारे लोग स्पेकुलेट करते रहते हैं, मार्केट यहाँ जाता है वहाँ जाता है, मगर वो जाता नहीं है दोस्तों, क्योंकि वो लोग के पास डाटा नहीं रहता और वो लोग सिर्फ स्पेकुलेट करते रहते हैं। इसके लिए आप डाटा के ऊपर फोकस कीजिए, स्पेकुलेशन के ऊपर फोकस मत कीजिए। और ट्वेंटी नाइन्थ रूल ये है दोस्तों, अगर आपको फ्यूचर्स में उसके साथ साथ कैश सेगमेंट में बाइंग होते हुए आपको दिखता है तो वो एक कंफर्म मूव है, वहाँ पे इंडेक्स स्टॉक हंड्रेड परसेंट ऊपर जाएगा। अगर आपको फ्यूचर्स में बाइंग दिख रहा है मगर कैश सेगमेंट में बाइंग नहीं दिख रहा है, वहाँ पे हंड्रेड परसेंट स्टॉक या फिर इंडेक्स ऊपर जा नहीं सकता। ये अगर आपको फ्यूचर्स में बाइंग दिख रहा है लेकिन कैश सेगमेंट में बाइंग नहीं दिख रहा, जो भी बाइंग है वो स्टॉक फ्यूचर्स में आपको दिख रहा है तो वो एक स्पेक्यूलेटिव मूव है दोस्तों। ये बात आप वापस वीडियो को प्रीवियस प्ले करके सुनिए। अगर आपको फ्यूचर्स में बाइंग हो रहा होते हुए दिख रहा है लेकिन स्टॉक फ्यूचर्स में वहाँ पे बाइंग होते हुए आपको दिख रहा है तो वो एक स्पेक्यूलेटिव है। अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो हंड्रेड परसेंट कैश सेगमेंट में बाइंग होना चाहिए। ये ट्वेंटी नाइन और थर्टीएथ रूल ये है दोस्तों, आपका एनालिसिस आप खुद करना पड़ेगा, दूसरों के ऊपर कभी निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। आप सलाह तो ले सकते हैं लेकिन उनके बात के ऊपर आप ट्रेड नहीं ले सकते। इसीलिए मैं कभी भी आपको टेलीग्राम चैनल पे सिर्फ ये स्टॉक ऐसा परफॉर्म कर रहा है बोल के आपको एक हिंट देता हूँ। आपका एनालिसिस तो आपको खुद करना पड़ेगा और ट्रेड भी खुद लेना पड़ेगा। इससे आप मेरे ऊपर डिपेंड नहीं होते, आपका खुद का एनालिसिस से आप ट्रेड ले रहे हैं तो आप कुछ सीख सकते हैं उसके ऊपर। इसीलिए मैं कभी भी आपको टिप नहीं देता हूँ, सिर्फ आपको एक हिंट देता हूँ। और थर्टी फर्स्ट रूल ये है दोस्तों, जो भी स्मार्ट मनी रहता है वो जहाँ पे लोग बुलिश होते हैं वो लोग वहाँ से एग्जिट हो जाते हैं, जहाँ पे लोग बियरिश होते हैं वो लोग वहाँ पे बुलिश हो जाते हैं। मैं हर बार आपको टेलीग्राम चैनल पे बोलते आया हूँ, अभी रिसेंट एग्जांपल लिए तो एयरटेल, उसके बारे में भी बोला हूँ, सब लोग बुलिश हो गए तो ये स्टॉक जो है ये कुछ बियरिश बन सकता है, तो आप देखे हैं वहाँ पे स्टॉक जो है वो बियरिश बन गया। तो थर्टी फर्स्ट रूल यही है दोस्तों, जहाँ पे सब लोग बुलिश होते हैं वहाँ से हम एग्जिट होना चाहिए, जहाँ पे सब लोग बियरिश होते हैं वहाँ पे हम शॉर्ट पोजीशंस लेना नहीं चाहिए।
अब तो हम थर्टी सेकंड रूल के बारे में बात करेंगे दोस्तों। मुझे मैसेज आते रहते हैं कुछ इंडिकेटर्स के बारे में। एग्जांपल आरएसआई लिए तो आरएसआई जो है वो ओवरबॉट जोन में है, फिर भी मार्केट ऊपर जा रहा है। आर के आरएसआई जो है वो ओवरसोल्ड में है, फिर भी मार्केट जो है वो नीचे जा रहा है। दोस्तों ये ऐसा नहीं होगा। इंडिकेटर जो है दोस्तों वो ओवरसोल्ड या फिर ओवरबॉट जोन में काफ़ी समय तक रह सकता है, ये बात को आप ध्यान में रखिए। और थर्टी थर्ड रूल जो है दोस्तों, ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा। Swing trading strategies, different type of swing tradings and stock selection techniques. ये जो थर्टी थर्ड रूल है दोस्तों, ये इसमें क्लियरली एक्सप्लेन किया हूँ। जो भी स्टॉक एक सेक्टर में बॉटम में रहते हैं वो स्टॉक टॉप पे आ जाते हैं। ये वीडियो एक बार देखिए दोस्तों, आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। थर्टी थर्ड रूल यही है। और थर्टी फोर्थ रूल ये है दोस्तों, आपको हमेशा 360 डिग्री एनालिसिस करना पड़ेगा। मैं तो वही करता हूँ और आपको भी वही सजेशन देता हूँ। आप 100% 360 डिग्री एनालिसिस कीजिए, एक ही सेटअप के ऊपर कभी ट्रेड मत लीजिए। थर्टी फिफ्थ रूल ये है दोस्तों, मुझे काफ़ी मैसेज आते रहते हैं स्मार्ट मनी बोले तो ओनली एफ I I समझते हैं लोग। दोस्तों ऐसा नहीं होगा, स्मार्ट मनी कोई भी हो सकते हैं। कुछ दिन एफ I I रह सकते हैं, कुछ दिन डी I I रह सकते हैं, कुछ दिन लाइट क्लाइंट्स रह सकते हैं, कुछ दिन प्रोपराइटरी लोग भी रह सकते हैं। ये बात को आप ध्यान में रखिए और कभी भी हमको स्मार्ट मनी के साथ जाना पड़ेगा, उसके अगेंस्ट कभी भी जाना नहीं, क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो ज़ीरो हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स जो मैं डेली ट्रेडिंग में फॉलो करता हूँ। और भी रहते हैं दोस्तों, वो आने वाले वीडियोस में हम जानेंगे विस्तार से। अगर आपको ये वीडियो में कुछ भी नया सीखने के लिए मिले तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। टेलीग्राम और ट्विटर अकाउंट लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके हमको फॉलो हो सकते हैं। अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि मैं आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियोस ऐसे ही बना सकूं। Thank you.